ओम नमो भगवती वासुदेवाई नमः कार्टिक मास की आपको हर देख शुपकाम नए आज इस वीडियो में हम आपको कार्टिक मास का चौधवा अध्याय सुनाएंगे कार्तिक मास का आज लिखूं चोद्वा अध्याय शिरीहरी कृपकरी श्रत्था प्रेम बढ़ाय तम उसको इस प्रकार धर्म पूर्वक राज करती हुए देख देवता शिब्ध हो गए उन्होंने देवादी देव शंकर का मन में इस्मरण करना आरव्भ किया तब भक्तों की कामना पूर्ण करने वाले शंकर ने नारच जी को बुला कर देवकारी की इच्छा से उनको वहाँ भीचा शंब भक्त नारच शिब की आग्या से देवपुरी में गए इन्रादी सभी देवता व्याकुल होशी गृता से उठ नारच जी को उतकंठा भरी द्रश्टी से देखने लगे अपने सब दुखों को कहकर उन्हों नष्ट करने की प्रात्ना की तब नारच जी ने कहा मैं सब कुछ जानता हूँ इसलिए अब मैं द्यतिरा जलंदर की पास जा रहा हूँ ऐसा कहें नारच जी देवताओं को अश्वाशित कर जलंदर की सभा में आए जलंदर ने नारच जी की चड़नों की पूजा कर हस्ते हुए कहा हे ब्रह्मन कहिए आप कहा से आ रही हैं यहां कैसे आए हैं मेरे योगी जो सेवा हो उसकी आग्या दीजिए नारच जी प्रसन्न होकर बोले हे बहा बुद्धिमान जलंदर तुम धन्य हो मैं स्विच्चा से केलाश परवत पर गया था जहां दस हजार योजनों में कल्प्रवक्ष का वन है वहां मैंने सेक्डो कांधेनों को विचरती हुए देखा तथा यह भी देखा कि वे चिंतमणी सी प्रकाशित परम दिव्य अन्भुत और सब को सुवर्ण में है मैंने वहां पारवती के साथ इस शंकरजी को भी देखा जो सरवांग सुंदर, गौर्वर्ण, त्रिनीत्र और मस्तक परचंद्रमा धारण किये हुए हैं उन्हें देखकर मुझे बड़ा अश्र हुआ कि इनके समान सम्रदिशाली त्रिलोकी में कोई है या नहीं हिद्यतेंद्र उसी समय मुझे तुम्हारी सम्रदि का स्मरण हो आया और उसे देखनी की इच्छा से ही मैं तुम्हारी पास चला आया हूँ यह सुनकर जलंदर को बड़ा हर्ष हुआ उसने नारची को अपनी सब सम्रदिद दिखला दी उसे देखनारची नहीं जलंदर की बड़ी प्रशंशा की और कहा गी निश्चे ही तुम त्रिलोक पती होने के योग्य हो ब्रह्मा जी का हंसी युक्त विमान तुम ले आये हो और दुलोग पाताल और प्रत्वी पर जितने भी रतनादी हैं सब तुम्हारे ही तो है एरावत उच्ची श्रवागोडा कल प्रवक्ष और कुवेर की निदी भी तुम्हारे पास है मनियों और रतनों की धेर भी तुम्हारे पास लगे हुए हैं इससे मैं बड़ा प्रसन हूँ परन्तो तुम्हारे पास कोई इस्तरी रतन नहीं है उसके बिना तुम्हारा ये सब फीका है तुम किसी इस्त्री रत्ने को ग्रहन करो नारज जी के ऐसे वचन सुनकर दैत्यराज काम से व्याकुल हो गया उसने नारज जी को प्रणाम करके पूछा की एसी इस्त्री कहा मिलेगी जो सब रत्नों में मुझे श्रेष्ट हो नारज जी ने कहा ऐसा रत्न तो कहलाश परवत में योगी शंकर के ही पास है उनकी सर्वांग सुन्दरी पत्नी देवि पारवती बोगत ही मनोहर है उनके समान सुन्दरी में किसी को नहीं देखता उनके उस रत्न की उपमात तीनों लोकों में कहीं नहीं है देवर्शी उस देति से ऐसा कहकर देवकारे करने की इच्छा से आकाश मार्ग से चली गई इसी के साथ चौद्वा अध्याय संपूर्ण होता है कार्तिक मास की सभी अध्यायों को नियमित रूप से सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब सरूर करें बोलो भगवान विश्णु की जय हो भगवान शंकर की जय हो